जय हिंद दोस्तों, ये वीडियो वाकई काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने अभी तक Hindustan Olympiad 2022 में registration नहीं किया है। इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ कि किस तरीके से आप अपना registration कर सकते हो, लास्ट डेट कब है और कौन-कौन पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए दोस्तों बात करते हैं, ये क्लास फर्स्ट से लेकर के ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट्स के लिए है और Hindustan Olympiad लगभग सभी सब्जेक्ट में इस कंपटीशन को ऑर्गेनाइज करता है। Hindustan Olympiad के इस कंपटीशन में ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा स्कूल पार्टिसिपेट करते हैं और वहीं टेन लाख स्टूडेंट्स एनरोल्ड होते हैं। टेन थाउजेंड से ज़्यादा स्टूडेंट्स को अवार्ड भी दिए जाते हैं और साथ ही तो ये दो करोड़ से ज़्यादा की स्कॉलरशिप प्रोवाइड कराने वाला कंपटीशन है। आइए बात करते हैं इस एग्ज़ाम की। तो इस एग्ज़ाम को सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट लेवल पर कंडक्ट किया जाता है, जिसमें हर स्कूल से बच्चे कंपटीशन में फाइट करते हैं और जो बच्चा डिस्ट्रिक्ट लेवल पर फर्स्ट आता है, it means first class में, सेकंड क्लास में, हर क्लास का अलग-अलग रहता है, तो विनर को ट्वेंटी वन हंड्रेड मिलते हैं। और वहीं स्टेट लेवल पर जो भी बच्चा कंपटीशन में पार्टिसिपेट करता है और उसमें विनर होता है तो उन सबको फिफ्टी वन हंड्रेड रुपीज़ मिलते हैं क्लास फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ हर लेवल पर। और जितने भी पार्टिसिपेंट होते हैं उन सभी को इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने का भी सर्टिफिकेट मिलता है। और जितने भी विनर होते हैं उनको ट्रॉफी, कैश स्कॉलरशिप और साथ में ही मेरिट सर्टिफिकेट भी मिलता है। आइए स्टूडेंट्स बात करते हैं कि इस वीडियो में कि हम किस तरीके से ये registration कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहता हूं कि सेवन्थ मार्च 2022 इसकी लास्ट डेट है, तो उससे पहले ही आप लोग अपना registration कर लें ताकि हो सकता है साइट हैंग हो जाए या फिर आप अपना फॉर्म भरने से रह जाएं। ये एग्ज़ाम टू फेजेस में होगा। फर्स्ट फेज मतलब लेवल वन, इलेवन, ट्वेल्थ और थर्टीन मार्च को कंडक्ट होगा और लेवल टू का एग्ज़ाम ट्वेंटी फाइव मार्च को कंडक्ट होगा। ट्वेंटी नाइन मार्च को इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने वाले स्टूडेंट्स के नाम की घोषणा की जाएगी और उनको प्राइज़ दिया जाएगा। तो आइए बात करते हैं कि फॉर्म कैसे भरा जाएगा, मतलब registration कैसे होगा। इसके लिए आपको registration के लिए W W dot Hindustan Olympiad dot in website पर जाकर और साइड में आपको दिख रहा होगा थ्री लाइन से, उनको आप क्लिक करोगे तो आपको नीचे registration का ऑप्शन दिखेगा। और इस registration में एज अ स्कूल और एज अ स्टूडेंट आप साइन अप कर सकते हैं। और जैसे ही आप स्टूडेंट के, आ, ऑप्शन को क्लिक करोगे तो आपको दिखेगा कई सारे आपसे फॉर्मेलिटीज़ पूछी गई हैं, पर्सनल डिटेल, जैसा आप देख पा रहे होंगे। और ठीक ऐसे ही अगर आप स्कूल के माध्यम से भी करना चाहते हो, क्योंकि बहुत सारे स्कूल रजिस्टर्ड हैं, आप वहां से भी कर सकते हो। आप अपने स्कूल से संपर्क करें ताकि वो आपका Hindustan Olympiad का फॉर्म फिल करवा सकते हैं। इस वीडियो को पूरी देखने के बाद आप ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक कर लीजिएगा। जय हिंद दोस्तों।